इस साप के दोनों सिर अलग-अलग सोचने के लिए सोतंतर होते हैं और कभी-कभी जब इनके विचार आपस में नहीं मिलते तो ये एक दूसरे पर ही हमला कर देते हैं वैसे तो ये साप बाकी सापों की तरह ही छोटे मैमल जैसे मेडक और चुगो को खाना पसंद करते हैं लेकिन कभी-कभी भोजन नहीं मिलने पर ये एक दूसरे को इखा जाते हैं जिससे इनकी एज काफी कम होती है दो सिर होने के कारड़ इन सापों को डबल हिडेटी स्नेक क में पाए जाने वाला ये साप 6.5 फुट तक लंबा होता है जो देखने में काफी शांदार लगता है इसका सिकार करने का तरीका काफी अलग होता है यह पहले अपने सिकार को जकर कर मौत के घाट उतारता है और फिर निगल जाता है इसकी असली खुपसूरती तो तब देखाई देती है जब यह दूप में निकलता है सनलाइट में इसकी नहीं इंद्रधनुष की तरह चमकती है इसी लिए इसका नाम रैंबो बोह रखा गया है दोस्तों ऐसे वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत बूलिएगा